नमस्कार देवी और सज्जनों, मैं GOPAL BHAI RANOLI। मेरी हमेशा यही कोशिश रहती है कि मैं आपको हमेशा कुछ नया दिखाता रहूं और इसी के साथ मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं पोमचा की डिज़ाइन। दो पोमचे आप देख रहे हैं, दोनों के बंधेज की डिज़ाइनें अलग-अलग होंगी और दोनों की प्राइस भी मैं आपको बताऊंगा और ये कहां से आप परचेज कर सकते हैं इसके लिए भी मैं आपको सुझाव दूंगा। आप चाहें तो वहां से ख़रीद सकते हैं। दोनों डिज़ाइनें हैं वो अलग-अलग हैं और दोनों का बंधेज भी आप देख रहे हैं, इनका थोड़ा अलग-अलग ही दिखाई दे रहा है। एक का थोड़ा मोटा बंधेज है और एक का थोड़ा पतला बंधेज है। ओढ़ने में देखें तो ज़्यादातर जो बंधेज है उसी पर उसकी जो प्राइस है वो डिपेंड करती है। सबसे पहले मैं इस ओढ़ने को आपको दिखाता हूँ। बंधेज आप देख रहे हैं, मोर का डिज़ाइन यहाँ पर बीच में बना हुआ है, साइड में खजूर है और ये बीच में इधर दो पंखों वाला मोर आपको दिखाई दे रहा है। कलर देखें पोत का तो एकदम रेड कलर आपको दिखाई दे रहा है, चटक लाल कलर है। बीच में जो येलो कलर वाला है वो भी एकदम पीला कलर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। बंधेज देखें तो इसका थोड़ा सा मोटा है, ज़्यादा मोटा हम इसे नहीं कह सकते। और बीच में भी इसके कॉर्नर आप देख रहे हैं, ये देखो कॉर्नर पर भी बंधेज खाली नहीं है, मतलब लगभग पूरा जो कॉर्नर है वो कवर कर रहा है। ओढ़ना जब भी हम देखें तो उसमें एक खास बात ध्यान में रखनी चाहिए कि एक तो जो पल्ले होते हैं इन पर खाली जगह ज़्यादा ना हो, एक बंधेज कितना बारीक है और दूसरा बंधेज टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। जैसे यहाँ पर एक देखो, एक बूंदी इसकी टूटी हुई है ना, इस प्रकार से टूटा हुआ बंधेज नहीं होना चाहिए। ओढ़ने की कीमत उसी पर निर्भर करती है। इसकी मैं रेट बताऊं इससे पहले मैं आपको ये ओढ़ना और दिखा देता हूँ। आप देखते ही शायद समझ तो गए ही होंगे कि कौन सा ओढ़ना ज़्यादा भारी है। खजूर का डिज़ाइन इसमें भी है, लेकिन एक तो उसी ओढ़ने में आपने देखा था और एक आप इसमें देख रहे हैं, दोनों में काफ़ी फ़र्क आपको देखने को मिल रहा है। बंधेज इसका देखें तो उसकी तुलना में तो बहुत बारीक ही बंधेज है। पल्ले हैं, पल्ले पर भी आप देख रहे हैं एकदम कॉर्नर जो कोना है, कोने एकदम केवल देखें तो दो अंगुली, दो अंगुली भी पूरी नहीं है। ये देखिए आप, मेरा एक अंगूठा रुक जाए सिर्फ इतनी ही जगह है। मोर भी देखें तो एकदम शानदार मोर, पूरा लंबा। उसमें था जो मोर था वो छोटा था, इसमें पूरा का पूरा लंबा मोर है। नीला और हरा आप देख ही रहे हैं, ज़्यादा इसमें हाईलाइट हो रहा है। सफ़ेद है वो थोड़ा कम है, और जो सफ़ेद है वो भी आप देख रहे होंगे, देखो कलरफुल दिख रहा है यहाँ पर। बीच का येलो जो चौक है वो एकदम पीला चटक कलर का, और बीच में भी देखें तो यहाँ पर भी सिर्फ तीन अंगुली रुक जाएं इतना ही बंधेज बच, खाली जगह बची हुई है, पू-, बाकी पूरा का पूरा बंधेज है। बीच में जो आप देख रहे हैं बीच में भी पूरा बंधेज कवर किया हुआ है।
ये इसके इधर वाली जो जगह होती है वो भी ज़्यादा नहीं है इसमें, देख लो आप, देख रहे हैं चार से पाँच आंगल सिर्फ इतना ही बचा हुआ है। अगर इसकी कीमत की बात करें तो ये आपको मात्र लगभग पच्चीस सौ रुपये का पड़ने वाला है और ये आप देख रहे हैं ये आपको तैंतीस सौ रुपये का ओढ़ना मिलने वाला है। दोनों के बीच में से जो चांद है वो भी मैं आपको दिखा दूं, क्योंकि चांद की जो डिज़ाइन है वो भी तो महत्वपूर्ण होती है। चांद में जो बंधेज है वो एकदम फूल की सी डिज़ाइन है इसमें और एकदम बारीक बंधेज आप देख रहे हैं। और जो इसका चांद है इसमें थोड़ा सा बंधेज उसकी तुलना में कम है। ये देख रहे हैं आप, एक तो इसका देख रहे हैं आप, इसमें तो पूरा है, पूरा बंधेज है और इसमें थोड़ा बीच में बंधेज कम है। रेंज में भी तो फ़र्क है, तो वो तो फ़र्क होना ही है। बाकी डिज़ाइन इसकी भी काफ़ी सुंदर है और इसकी तो खैर कहना ही क्या। इसी की आप अगर Gota Buti और बेल की डिज़ाइन भी अगर देखना चाहते हैं तो अगले वीडियो तक का इंतज़ार कीजिए। मैं इसी ओढ़ने पे या फिर इस प्रकार के किसी दूसरे ओढ़ने पे आपको Gota Buti और बेल की जो भी लेटेस्ट डिज़ाइनें हैं वो आपको रख करके दिखाने वाला हूँ। और कितनी सुंदर लगेगी फिर ये ओढ़नी, देखते ही मतलब कितना मन में उत्साह सा जग जाएगा कि यार इस ओढ़नी के ऊपर ये बूटी, वाह क्या बात है, मुझे तो यही खरीदनी है, ऐसा आप बोल ही देंगे। और बहुत जल्द मैं आपके लिए ये लेकर आने वाला हूँ। इसके अलावा आप हमारे जो वीडियो हैं आपको कैसे लग रहे हैं आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर कोई कमी है तो उससे हम सुधार की कोशिश करेंगे और अगर आपका कोई और सुझाव हो तो हम उसे भी पूरी तवज्जो देंगे। आपके फीडबैक का हमें इंतज़ार है, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। लाइक कीजिए अगर वीडियो पसंद आ रहा है, शेयर कीजिए। और जो दुकान है वो मैं आपको बताना बीच में भूल गया, दुकान का नाम है Suman fancy and gota store, bus stand Ranoli. उसके नज़दीक में ही दुकान है, वहाँ पर आपको ये ओढ़ने सारे मिल जाएंगे। आप हमारी शॉप पर विजिट करके वहाँ से ये चीज़ें खरीद सकते हैं। Thanks for watching this video.